हेलो बच्चों, मैं राकेश बत्रा आज की इस वीडियो में Arithmetic Progression chapter 5 NCERT book से एग्जांपल नंबर 10 डिस्कस कर रहे हैं। क्या है क्वेश्चन में कि एक फ्लावर बेड है जिसके अंदर पहली रो के अंदर 23 प्लांट्स हैं, सेकंड रो में 21 प्लांट्स हैं, थर्ड रो में 19 प्लांट्स हैं एंड सो ऑन। और अगर आखिरी रो के अंदर 5 प्लांट्स हैं तो हमको बतानी है कि कितनी, कितनी हमारे पास टोटल रोस है, हमको ये बताना है। तो फर्स्ट रो में 23 प्लांट्स, सेकंड रो में 21, थर्ड रो में 19 and so on, last row के अंदर 5 प्लांट्स हैं। तो यहाँ क्लियरली हमारी जो सीक्वेंस बन गई कि वो बनी 23, 21, 19 एंड अप टू 5। यहाँ क्लियरली ये एक एपी है क्योंकि second term minus first term और third term minus second term they are same, minus two के इक्वल है। तो क्लियरली ये एक एपी है जिसकी फर्स्ट टर्म हमारे पास 23 है, कॉमन डिफरेंस माइनस टू का है और लास्ट टर्म यानी कि nth टर्म 5 है। Nth टर्म का फॉर्मूला होता है a plus n minus one into d equal to 5। A के प्लेस पे 23, डी के प्लेस पर माइनस टू रख दिया, सिंप्लीफाई कर लेते हैं। 23 को इधर लाए, इधर आकर के माइनस हो गया, 5 माइनस 23, मल्टीप्लाई कर लेते हैं n minus one into minus two, five minus twenty three हो गया माइनस एटीन, माइनस टू को नीचे लाकर कर दिया divide, n minus one, n minus one की वैल्यू 9 यानी n की वैल्यू हो गई 10, यानी there are 10 rows, there are 10, uh, there are total number of 10 rows in the flower bed. तो फ्लावर बेड के अंदर टोटल 10 रोस है। अगली वीडियो के अंदर हम नेक्स्ट एक्सरसाइज 5.2 स्टार्ट कर देंगे।